तो हाय गाइस, यार भूख लग गया था ना तो ठेकुआ खा रहा था। ठेकुआ समझते हैं, छठ पूजा में जो प्रसादी मिलता है ठेकुआ। चलिए, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक टॉपिक, और टॉपिक का नाम है आपका, वो आता है सेक के अंडर में। उसका नाम है आपका क्या मालूम है ना, सबको जानते हैं, semester 3 में computer application software वाला elementary computer application, ठीक है। तो उसमें मैं आपको बताऊंगा तीन चीज, और साथ में ये आपका देखिए ये जो है पूरा का पूरा, तो 23, 27 सेशन, 22, 26 और आने वाला 24, 28, सभी का syllabus यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। सब कोई अपना अपना syllabus डाउनलोड कर सकते हैं। ये लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब चलिए, एग्जाम कब होगा? तो एग्जाम आप लोग का दिसंबर में होगा, मतलब दिसंबर के लास्ट वीक में या फिर फर्स्ट वीक में, मतलब दिसंबर में आपका अनाउंस हो जाएगा और हो सकता है तो एग्जाम भी हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम लोग बात करने वाले हैं elementary computer application में। आज हम लोग मुख्य रूप से तीन चीज, MS Word, Excel और PowerPoint, ठीक है। तो देखिए, सपोज that ये आपका कंप्यूटर है, ठीक है, और ये उनके लिए है जो बिल्कुल भी कंप्यूटर के बारे में मतलब बहुत कम जानते हैं। तो देखिए, आपके कंप्यूटर के क्या बोलते हैं उसको, कीबोर्ड में दो गो बटन होगा, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझने में आसानी हो। सबसे पहले मैं यहाँ पे कीबोर्ड आपको दिखा के समझाऊंगा, ठीक है, ताकि आपको समझने में आसानी हो। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये कीबोर्ड है हमारा, ठीक है, और कीबोर्ड में ये जो है आपका है F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12। इसको हम लोग फंक्शन की बोलते हैं। इसकी संख्या कितनी है? 12, ठीक है। एक कीबोर्ड में फंक्शन की संख्या कितनी होती है? तो 12 होती है, ठीक है। उसके बाद ये जो है आपका 1 2 लिखिए, 1 2 3 4 लिखा है, एक यहाँ पे लिखा हुआ है और एक यहाँ पर भी लिखा हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग न्यूमेरिक किस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूमेरिक किस, ठीक है। की मतलब बटन होता है। तो नंबर हमें दो जगह पे देखने को मिलेगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। इसको न्यूमेरिक किस बोलते हैं, ठीक है। इसको फंक्शन की बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए अब तीन लेटर आएगा, मतलब तीन को सीरीज आएगा। पहला सीरीज ये वाला, दूसरा सीरीज ये वाला और तीसरा सीरीज ये। ये आपके तीनों जो है यहाँ पे ABCD के वर्ड है, ठीक है। तो देखिए यार बंगला ये खुल गया, कोई बात नहीं, समझ में आ रहा है ना, ABCD लिखा हुआ है। ये जो बीच वाला है ना, बीच वाला रो, इसको होम रो बोला जाता है। क्या बोला जाता है? होम रो, ठीक है। क्योंकि जब हम लोग कंप्यूटर चलाते हैं तो हम लोग का हाथ यहीं पे आता है। पूरे के पूरे कीबोर्ड में मात्र दो जगह देखिए ये आपको उभरा हुआ डैश दिखाई देगा, एक यहाँ पे F के सामने और एक है आपका J के सामने। हम लोग हाथ को जो बैठाते हैं ना, A S D F, चार गो अंगुली यहाँ पे, एगो स्पेस के सामने रहता है, और इधर से हमारा JKL semicolon, इधर से चार गो अंगुली रहता है और टाइपिंग करते वक्त ये काम किया जाता है। तो इसको हम लोग होम रो बोलते हैं बीच वाला को, इसको हम लोग अपर रो बोलते हैं, ठीक है, और इसको हम लोग बॉटम रो बोलते हैं, ठीक है। ये शिफ्ट का बटन है। जैसे हमें किसी भी वर्ड, सपोज that हमारा जो दो के सामने है एट the rate ऊपर में है ना, तो अगर सिंपली अगर हमको एट the rate दबाना होगा तो हम शिफ्ट को पहले दबाएंगे, उसके साथ एट the rate को दबाएंगे तभी काम करेगा। और अगर डायरेक्ट अगर हम इसको दबाएंगे, ठीक है, इसको अगर हम डायरेक्ट दबाएंगे तो दो वहां पे नॉट होगा, लेकिन शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो एट the rate आएगा। उसी तरह से अगर हम इसको डायरेक्टली दबाएंगे तो हमारा तीन टाइप होगा, लेकिन शिफ्ट के साथ दबाएंगे तो हैशटैग टाइप होगा, समझ गए। तो शिफ्ट का काम क्या है कि जो हमारा मतलब हिडन बटन होता है उसको शो करता है, ठीक है। इसके साथ ही देख लीजिए ये कैपलॉक, ये कैपलॉक बोलते हैं इसको। कैपलॉक क्या करता है, तो सपोज that अभी हम टाइप कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पे सब मान लीजिए कंप्यूटर में बड़ा बड़ा टाइप हो रहा है, ठीक है, और अगर हम वही कैपलॉक को दबा के एक बार टाइप करेंगे तो ये सभी छोटा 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 टाइप होने लगेगा, मतलब कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर चेंज करने का काम करता है कैपलॉक। वहीं पे मान लीजिए अभी छोटा छोटा टाइप हो रहा है, ठीक है, और कहीं पे हमको बड़ा वर्ड लिखना है तो हम शिफ्ट को दबा के अगर शिफ्ट को दबाए रखेंगे और फिर ए को दबाएंगे, चाहे किसी भी वर्ड को दबाएंगे तो वो कैपिटल हो जाएगा। और अगर ये कैपलॉक मान लीजिए यहाँ पे कैपिटल में सब लिखा रहा है, ठीक है, और हमको कहीं कहीं पे केवल छोटा लिखना है, तब हम शिफ्ट को दबाएंगे और इसको दबाएंगे ए को चाहे किसी भी वर्ड को, उस कंडीशन में ये आपका स्मॉल हो जाएगा, ठीक है। मतलब अगर वर्ड पूरा का पूरा कैपिटल है, शिफ्ट को दबा के करेंगे तो स्मॉल होगा, और पूरा का पूरा अगर सब स्मॉल में लिखा रहा है तो शिफ्ट को दबा के करेंगे तो ये कैपिटल में हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको हम लोग विंडो का बटन बोलते हैं, ठीक है, विंडो बटन। इससे क्या होता है, कंप्यूटर का पूरा मेनू खुल जाता है, गैलरी जिसको बोलते हैं ना, बस विंडो समझ लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये कंट्रोल का बटन होता है, कंट्रोल बटन दो जगह पे है, देखिए शिफ्ट आपका दो जगह पे मिलेगा, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है। एंटर आपका दो जगह पे मिलेगा, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका कैपलॉक एक ही जगह पे, ये कैपलॉक जो है एक ही जगह पे है, टैब एक ही जगह पे है। उसके बाद कंट्रोल दो जगह पे है, एगो यहाँ पे एगो यहाँ पे। कंट्रोल का प्रयोग हम लोग मान लीजिए बड़ा साइज को करना है, ठीक है, जैसे ये साइज जो दिख रहा है ना, इसको अगर हमको बड़ा करना है तो कंट्रोल प्लस को क्लिक करेंगे तो बड़ा होगा, कंट्रोल माइनस को क्लिक करेंगे तो छोटा होगा। जैसे मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ अपने कंप्यूटर में, कंट्रोल प्लस मैंने दबाया तो कितना बड़ा हो गया, ठीक है। इस तरह से ये आपका चेंज होते जाएगा, और अगर आपको छोटा भी करना है तो आपका छोटा हो जाएगा, चेंज बड़ा करना तो बड़ा हो जाएगा, जब हम लोग MS word में काम करते हैं तो, ठीक है। चलिए तो इसको मैं देखिए विभिन्न टाइप के कीबोर्ड आते हैं और ये सारी चीजें हो गई। तो हमने देख लिया कीबोर्ड के बारे में, समझ गए। न्यूमेरिक कीज किसे कहते हैं, तो इन सभी को न्यूमेरिक कीज कहा जाता है, ये दो जगह पे होते हैं। फंक्शन की F1 F2 वाले को कहा जाता है, ठीक है। इसको टैब कहा जाता है, इसको कैपलॉक कहा जाता है, इसको शिफ्ट कहा जाता है, ठीक है। अब जैसे विंडो का बटन है ये वाला, कहीं पे विन लिखा रहता है, कहीं पे लॉक छाप, तो कहीं पे वो वाला, ठीक है। ये वाला छोटा कीबोर्ड है यार, डेल का कीबोर्ड है, वो ही वाला अच्छा था, ज्यादा उसमें दिख रहा। देखिए, मगर अगर आपको कहीं भी स्क्रीनशॉट लेना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। कोई चीज डिलीट करना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। अगर आप कहीं पे चले गए और आपको नहीं मालूम है कहाँ क्या हो रहा है तो आप इस पे होम पे क्लिक कीजिएगा तो आप होम मेनू में आ जाएंगे, ठीक है। पेज को अगर ऊपर ले जाना है तो पेज अप पे क्लिक कीजिएगा, पेज को नीचे खिसकाना है तो पेज डाउन पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। अगर कहीं पे रोकना है तो पाउच पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। और ये आपका स्क्रॉल लॉक है, स्क्रॉल मतलब अगर हो रहा है इस तरह से ऊपर नीचे हो रहा है तो इस पे दबा दीजिएगा तो ये लॉक हो जाएगा, ठीक है। अब बात आता है हमारा ये बड़ा वाला जो बटन है इसको हम लोग स्पेस बटन बोलते हैं। मान लीजिए कोई वर्ड लिख रहे हैं एकदम सट सट के एकदम सब वर्ड सटले सटल लिख रहा है, लेकिन अगर आपको स्पेस चाहिए मतलब फर्के फर्के चाहिए, ठीक है, तो आप इसको दबाएंगे जितना बार उतना बार ये फर्क हो जाएगा, स्पेस हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, ठीक है। तो रिक्त हो जाएगा उतना बार ये विंडो वाला बटन। अब हम लोग जानते हैं शॉर्टकट की के बारे में, ठीक है, शॉर्टकट की। और हाँ ये वाला ठीक है। और लकी मेरे पास जो है HP का कीबोर्ड है और आसूस का लैपटॉप है, इसी बार लिया है यार। अरे भाई थोड़ा सा बैक आ जाओ, ये क्या कर दिया यार मैंने, एक मिनट एक मिनट, ठीक है। देखिए शॉर्टकट की के बारे में हम लोग जानते हैं, ठीक है, शॉर्टकट की क्या होता है। तो ये हमारा कीबोर्ड है। अब जैसे विंडो के साथ अगर हम लोग विंडो दबाएंगे सिंपली तो हमारा विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। विंडो किसको बोलते हैं, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इसको मैं यहाँ से दबा देता है, ये देखिए ये हमारा विंडो है, ठीक है, ये विंडो है, ठीक है। ये हमारा गैलरी जैसा ओपन हो गया विंडो को दबाने से। अब ये सारे जो है इसको हम लोग आइकन बोलते हैं। कंप्यूटर में जितने भी ये होते हैं आपके फोटो चाहे इमेज चाहे कोई भी फाइल वगैरह, इसको हम लोग आइकन बोलते हैं कंप्यूटर में, ठीक है। अब जनरली हम लोग क्या करते हैं, टाइपिंग बता रहा हूँ, सॉरी, शॉर्टकट की। शॉर्टकट की कैसे यूज करते हैं, तो ये हमारा है, अगर बोलेंगे कंट्रोल ए तो कंट्रोल ए दबाएंगे तो हमारा पूरा का पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, ऑल सेलेक्ट, ठीक है। कंट्रोल बी, कंट्रोल के साथ बी को प्रेस करना होगा तो ये आपका बोल्ड हो जाएगा, मतलब मोटा हो जाएगा। अभी मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। फिर कंट्रोल सी दबाएंगे तो कॉपी हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल डी क्लोज हो जाता है, ठीक है। कंट्रोल एफ फाइंड होता है, यानी कि खोजने के लिए। कंट्रोल जी गो टू होता है, ठीक है।
Control H hyperlink, मतलब सब आपको मैं करके दिखाऊंगा। आपको शॉर्टकट की का पूरा का पूरा बोर्ड भी दे दूंगा, आप लोग नोट कर लीजिएगा और मैं आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा इसी वीडियो में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अब मैं आपको शॉर्टकट की का दिखा रहा हूँ किस तरह से रहता है, ठीक है। तो ये आपका शॉर्टकट की का चार्ट है, पूरा का पूरा देख लीजिए अच्छे से। इसमें आपका कंट्रोल ए से लेकर पूरा कंट्रोल जेड तक का सबका चार्ट दे दिया गया है, ठीक है। जैसे control A all select, control B bold, control C copy, control D fill down, control F find, control J go to, control H hyperlink मैंने बोल दिया था, सॉरी, कंट्रोल के से हाइपरलिंक होता है, कंट्रोल एच से रिप्लेस, कंट्रोल आई से इटालिक, कंट्रोल के से हाइपरलिंक, कंट्रोल एन से न्यू वर्कबुक, कंट्रोल ओ से ओपन, कंट्रोल पी से प्रिंट, कंट्रोल are से फिल राइट, कंट्रोल मतलब कंट्रोल का बटन के साथ हम लोग एस दबाएंगे तो सेव होगा, कंट्रोल के बटन के साथ टी दबाएंगे तो क्रिएट होगा टेबलेट, कंट्रोल के बटन के साथ यू को दबाएंगे तो अंडरलाइन हो जाएगा, कंट्रोल के बटन के साथ पी दबाएंगे तो पेस्ट हो जाएगा, कंट्रोल के बटन के साथ डब्ल्यू को दबाएंगे तो क्लोज हो जाएगा, कंट्रोल के बटन के साथ वाई को दबाएंगे तो रिपीट होगा, कंट्रोल के बटन के साथ जेड दबाएंगे तो अंडू होगा, ठीक है। कैसे, सपोज that मैं अपना लैपटॉप है और लैपटॉप में अभी मैं कंट्रोल दबा दिया हूँ, अब पी दबा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए अभी प्रिंट का ऑप्शन खुल जाएगा। चलिए मैं प्रिंट को दबा दिया, पी, देखिए ये प्रिंट का ऑप्शन दे दिया, ठीक है। देख लीजिए ना, आपके सामने ही मैंने किया। अब चलिए मैं दिखाता हूँ कुछ और चीजें। विंडो रन कमांड बोलते हैं किसको। देखिए ये आपका आ गया यार कीबोर्ड, ये आपका कीबोर्ड है, ठीक है। और कीबोर्ड में आपको देखने को मिलेगा एक रन कमांड होता है। विंडो के साथ अगर आप किसी बटन को प्रेस कीजिएगा, ये आपका विंडो है, विंडो के साथ अगर आप आर को दबाइएगा तो आपका रन कमांड खुल जाएगा। मतलब रन कमांड में क्या होता है कि उसमें आप किसी को सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और सर्च उसमें आपका स्पेशल सर्च होता है बहुत सारा। चलिए मैं दिखाता हूँ। जैसे ये हमारा विंडो मैंने दबा लिया अपने लैपटॉप में और आर दबा रहा हूँ, तो ये जो आ गया इसी को रन कमांड बोलते हैं, ठीक है। इसको यहाँ से हम पकड़ के ऊपर नीचे नहीं होगा इसे में, इसको यहाँ से दबाना होगा, यहाँ से दबा के आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है। तो रन कमांड किसको बोलते हैं, कंप्यूटर का जो कीबोर्ड है, कीबोर्ड में विंडो के साथ अगर आप आर को दबाइएगा तो इस तरह से आपका रन कमांड खुल जाएगा, मतलब सर्च करने का ऑप्शन खुल जाएगा, ठीक है। इसको रन कमांड बोलते हैं। अब देखिए हमें कंप्यूटर में अगर MS word खोलना है, ठीक है, तो हम लिखेंगे यहाँ पे विन वर्ड। क्या लिखेंगे, विन वर्ड। ये इस तरह से लिख दिए, ठीक है। एक मिनट, पूरा लिखना पड़ेगा यार, ठीक है, विन वर्ड पूरा लिखना पड़ेगा।
तो ये हमने लिखा और एंटर मारेंगे जैसे ही, गलत रहेगा तो नहीं खुलेगा। दो बार विन विन लिखा गया ना, एन डबल। अब देखिए मैं सर्च मार दिया तो ये हमारा खुल गया, गलत रहेगा तो नहीं खुलेगा। इसी को बोलते हैं MS word. चलिए मैं इसको खोल के दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं हिंदी कर दिया हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। हालांकि ये इंग्लिश में ही रहेगा तो इंग्लिश को कर दें, इंग्लिश कर देते हैं ना, तब आपको अच्छा रहेगा। चलिए, अरे भाई इंग्लिश का ही नहीं हुआ यार, चेंज। चलिए चेंज होता है तो ठीक, नहीं तो फिर इंग्लिश से हिंदी ही रहेगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे हमने कुछ मैटर लिख लेते हैं, यहाँ पे कुछ भी हम टाइप कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने टाइप कर दिया, ठीक है, कुछ भी। अब देखिए मैंने बोला यहाँ पे कंट्रोल सी का क्या काम है, जैसे मैंने इसको माउस पे राइट बटन को दबा करके, ठीक है, ये हमने कर दिया, इसको सेलेक्ट कर लिया। अब जैसे हम कंट्रोल बी को अगर दबाएंगे तो बोल्ड हो जाएगा, बोल्ड मतलब मोटा हो जाएगा। कंट्रोल का दबाएं और बी को दबा दिए, ठीक है। देखिए कंट्रोल और बी, एक मिनट, इसको हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं, कंट्रोल, अरे यार काम कहाँ नहीं कर रहा है। देखिए जैसे हम इसको सेलेक्ट करते हैं तो हमें यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, ये देखिए बी है, इसी को बोलते हैं कंट्रोल बी। जिस पे इसे क्लिक कीजिएगा तो ये आपका बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल सी क्या होता है, कट करने के होता है। तो पहले आप सेलेक्ट कीजिएगा और कंट्रोल दबा के सी को दबाइएगा तो ये आपका कट हो जाएगा, ठीक है, कट जाएगा, कट हो जाता है। देखिए यहाँ पे आपका इसको ना मैं कुछ सेटिंग वगैरह गड़बड़ कर दिया हूँ, ठीक है, तो चेंज करना पड़ेगा। और देखिए फॉन्ट साइज किसको बोलते हैं, ये आपका ये जो साइज है मतलब लिखा रहा है, इसको हम लोग फॉन्ट साइज बोलते हैं। इसको अगर आपको चेंज करना है तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये CALIBRI Calibri लिखा है, इसको फॉन्ट साइज बोलते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत सारा फॉन्ट है, चेंज हो रहा है, इसको फॉन्ट साइज बोलते हैं, ठीक है। सपोज that मुझे ये पसंद आया तो मैं इसको रख लिया, ठीक है। अब कंट्रोल ए करेंगे तो ऑल सेलेक्ट हो जाएगा, जैसे ही हमने कंट्रोल ए दबाया तो पूरा पूरा सेलेक्ट हो गया, ठीक है। इसी तरह से आपका सब बटन काम करता है शॉर्टकट की। और ये आपका MS word हो गया। यहाँ पे जैसे हम लोग कोई चीज लिख के किसी का फोटो वगैरह, मान लीजिए नोटिफिकेशन वगैरह कुछ भी, तो इसी से हम लोग लिखते हैं, ठीक है। रिज्यूम वगैरह बनाते हैं तो इसी से भी बना सकते हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छा बनता है। ये आपका फाइल है, यहाँ पे देखिए आपका सेव का भी ऑप्शन रहता है। इसको ना हिंदी में मुझे करना पड़ेगा, साझा करें, शेयर है, सहेजे में आपका सेव होता है, ठीक है। मैं इसको इंग्लिश में कर लूंगा ताकि आप लोगों को नेक्स्ट टाइम अच्छे से समझा सकूं। तो रन कमांड से आप लोग विंडो प्लस are दबा के खोलिएगा, ठीक है। और ये आपका विनवर्ड लिखिएगा तो MS word आएगा, और फिर आपका एक्सेल लिखिएगा तो एक्सेल खुल जाएगा, EXCEL, ठीक है, एक्सेल का होता है।
देखिए ये इसको हम सर्च मार लेते हैं तो ये हमारा एक्सेल चार्ट खुल गया। एक्सेल कैसा होता है ये एक झलक देख लीजिए। तो ये इस तरह का जो होता है इसको हम लोग एक्सेल बोलते हैं। यहाँ पे देखा होगा आपने बहुत सारा डेटा वगैरह, स्कूल का डेटा जनरली इसमें आता है, किसी का फी, मंथली फी वगैरह इसमें आता है, ठीक है। तो एक्सेल से हम लोग जनरली जो है क्या करते हैं तो डेटा वगैरह तैयार करते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा पावर पॉइंट के बारे में आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लिख सकते हैं और जैसे बहुत कुछ इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। सपोज मैं यहाँ पे कुछ लिख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपको लिखना है कुछ इस टाइप से तो लिख सकते हैं, ठीक है। और फिर इसका फॉर्मूला होता है, जैसे मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, एक दो को जोड़ के तो ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे जैसे हमको सबको जोड़ना है तो पहले आप is equal to दबाइएगा, मतलब बराबर, ठीक है। तो is equal to दबा दिए, उसके बाद होता है आपका सम लिखने का SUM, सबका अलग अलग फॉर्मूला होता है, ठीक है। फिर आता है हमारा यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है ओपन ब्रैकेट, then हमको सेलेक्ट करना है ये वाला पॉइंट से लेकर के यहाँ तक पूरा हमें जोड़ना है, ठीक है। तो हमने ये इसको भी सेलेक्ट कर लिया और सबको जोड़ दिए। देखिए सबको जोड़ के देखिए 72 आ जाएगा, तो आ गया हमारा 72, ठीक है। अब चलिए जोड़ के देखते हैं, 56 3 69, 69 और 6 75, 75 और 7 72। तो इस तरह से एक्सेल में ये सारे वर्क किए जाते हैं। अब मैं आपको पावर पॉइंट दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए पावर पॉइंट के लिए विंडो प्लस are का बटन दबाइएगा और ये आपका खुल जाएगा रन कमांड कुछ इस तरह से। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है पावर POWER power PNT, ठीक है, PNT, ये इन लोगों का नेम होता है, इसको याद रखना होता है आपको, ठीक है। तो पावर PNT लिखिएगा तो आपका ये पावर पॉइंट खुल जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये इसका रहता है फॉर्मेट पावर पॉइंट का। आपने देखा होगा बहुत सारा इस तरह से ड्राइंग बना हुआ, ठीक है। तो ये जनरली क्या होता है, जैसे मैं अपना थंबनेल जो बनाता हूँ ये बहुत सारा मैंने इसका यूज किया है, ठीक है। आप कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, यहाँ से बहुत सारा कुछ आप लिख सकते हैं, टाइप वगैरह कर सकते हैं, मैटर वगैरह, ठीक है। तो इसको हम लोग पावर पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे बहुत सारा चेंजेस हो जाएगा, जिसको जैसा कलर पसंद है, ठीक है। तो इसको हम लोग पावर पॉइंट बोलते हैं। इसमें जनरली हम लोग जो है स्लाइड तैयार करते हैं और इसको शॉर्ट में PPT बोला जाता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, ठीक है। तो ये हो गया एक तरीका खोलने का। क्या करेंगे, विंडो का बटन दबाएंगे और आर का बटन दबाएंगे तो हमारा ये ओपन हो जाएगा। कीबोर्ड में विंडो और आर का बटन दबाना होता है। दूसरा ऑप्शन क्या है कि दूसरा ऑप्शन हमें ये विंडो का बटन यहाँ से दबाइए, ठीक है।
और यहाँ पे आप देखिए बहुत सारा मिल जाएगा, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, MS word है, या फिर आपको यहाँ पे विंडो के बटन का दबाने के बाद आपको सर्च करना होता है। यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं, यहाँ से आपको लिखना होगा प्रॉपर MS word, ठीक है, इस तरह से लिखिएगा तो यहाँ पर भी आ जाएगा। यहाँ पर भी क्लिक कीजिएगा तो वही फाइल खुलेगा जो शुरू में खुला था MS word का। देखिए वही फाइल खुल गया, ठीक है। तो दो को तरीका मैंने बताया, क्या क्या तरीका, एक है आप यहाँ से रन कमांड से खोल सकते हैं, विंडो प्लस are दबा के, ये सर्च करने वाला ऑप्शन, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आप यहाँ पे इसके थ्रू आ सकते हैं, किसके थ्रू, तो ये विंडो का बटन दबा के भी आप आ सकते हैं, ठीक है। तो ये दो को तरीका जनरली हम लोग यूज करते हैं किसी भी फाइल को खोलने के लिए। बस आज मैं इस वीडियो में छोटा छोटा जानकारी दिया हूँ जो कि जानना बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, जिनका भी एग्जाम है किसका, तो वो सेक पेपर, ठीक है, जिसको हम लोग don't save कर देते हैं। और कंप्यूटर को जब हम लोग ऑन करते हैं तो सीपीयू वगैरह है तो सीपीयू का पहले बटन दबाएंगे, ठीक है, मतलब पहले तो प्लग ऑन करेंगे, फिर सीपीयू का बटन दबाएंगे और कुछ देर बाद वो आपका ऑन हो जाएगा। सीपीयू में वो जो बटन होता है उसको पावर बटन बोलते हैं, और लैपटॉप में एक साइड में बटन होता है वो भी पावर बटन है, ठीक है। और जब प्रोसेसिंग होता है खुलने वाला, देखिएगा यहाँ पे गोल गोल घूमने लगता है, उसको हम लोग बोलते हैं बूटिंग। लैपटॉप या कंप्यूटर जब खुलता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बूटिंग, ठीक है, बूट इन, बूटिंग। और लैपटॉप को बंद करने के लिए क्या करना होता है, तो सबसे पहले ये विंडो वाला बटन देख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये देखिए ये पावर बटन है, इस पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ये शट डाउन मार दीजिएगा तो ये आपका शट डाउन हो जाएगा। या फिर इसका शॉर्टकट की भी आता है, आपको लैपटॉप में विंडो दबाना है, ठीक है, और विंडो, एक मिनट यार, देखिए विंडो दबा के भी आप कर सकते हैं, लैपटॉप पे दबाइए विंडो, चाहे कीबोर्ड पे दबाइए, वही खुलेगा, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, आपको अल्ट दबाना है। कीबोर्ड जो होता है, कीबोर्ड, ये देखिए ये हमारा कीबोर्ड है, कीबोर्ड में आपको देखेगा अल्ट, ALT, ये वाला अल्ट और F4 एक साथ में दबाएंगे तो आपको बंद करने का ऑप्शन आएगा। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे ये हमारा है लैपटॉप, ठीक है, और मैं अल्ट दबाया कीबोर्ड पे और F4 दबाया तो देखिए हमें ये बंद करने का ऑप्शन दे रहा है। ये शट डाउन का आ गया, आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, स्लिप कर सकते हैं, साइन आउट कर सकते हैं, स्विच यूजर कर सकते हैं, रीस्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ओके पे अगर आप दबा दीजिएगा, जैसे अल्ट F4 दबा के अगर आप ओके पे दबा दीजिएगा तो लैपटॉप बंद हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैं कैंसिल कर देता हूँ। तो बस ये छोटी छोटी जानकारी थी, और क्या बताएंगे, धीरे धीरे सब बता देंगे। और जितना भी हमारा थ्योरी का क्लास है मैं अपलोड कर दिया हूँ, बहुत सारा कंटेंट, लगभग 10-12 वीडियो अपलोड कर दिया हूँ, आप उसको देखिए, क्योंकि ये पेपर आपका ऑब्जेक्टिव में आएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें मेहनत करना पड़ेगा।
बहुत लंबा लंबा वीडियो होता है, सीरियसली मत लीजिए एग्जाम को, लाइफ को ही सीरियसली नहीं लेना है तो यार <laughs> आराम से जियो, खाओ पियो रहो आराम से, ठीक है। हाँ पढ़ो, कोई क्या दिक्कत है पढ़ाई करने में, ठीक है। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो भाई ऑफ हो जाओ। तो ये ऑफ नहीं हो रहा है यार, 22 मिनट का वीडियो हो गया ना।